Guys welcome back to my video game. स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे से होंगे, मार्केट में सुरक्षित होंगे। यहाँ पर बात करने वाले हैं हम bitcoin के बारे में। bitcoin में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि मेरा नाम शुभ्रांत है, ये एक क्रिप्टो चैनल है। पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब तो कर दो यार, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दो। मेरा एक Telegram ग्रुप है, मैं आपको दिखाता हूँ आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Telegram ग्रुप, उसके पीछे का मैं आपको रीज़न दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं आपके साथ यहाँ पर कॉल शेयर करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर Telegram ग्रुप है मेरा। हाँ, नाम क्या है, Crypto shubhrant chaudhary, जाके आप मुझे सर्च भी कर सकते हो। वैसे मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक छोड़ दिया, क्यों आपको यहाँ पर ज्वाइन करना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मैं आपके साथ यहाँ पर ट्रेड शेयर करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर ट्रेड शेयर करने के बाद उनका रिजल्ट मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे कि bitcoin की मैंने ये एक वीडियो डाली थी, जैसे कि मैं आपके लिए रोज़ वीडियो डालता हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर आपके लिए अपडेट करा था कि यहाँ से आप लॉन्ग कर सकते हो इस जोन से। आप देख सकते हो कितना अच्छा मार्केट यहाँ से अप गई। तो इसमें क्या लिखा है मैंने कि आज की वीडियो की रिस्की ट्रेड याद है, ये हमारी एक रिस्की ट्रेड थी, लेकिन हमारी जहाँ से बोला प्राइस वहीं से बाउंस बैक मार गया, ठीक है। Long trade from red line, red line से हमारी लॉन्ग ट्रेड की थी। उसके बाद क्या, this movement is not sustainable according to me. देखो मेरे हिसाब से ये मूवमेंट जो था ये सस्टेनेबल नहीं था। अच्छा, मार्केट में हुआ क्या मैं आपको ये भी दिखा दूंगा। उसके बाद आप ये देखोगे यहीं से प्राइस हमारा नीचे इस लेवल तक आया जहाँ तक आपको बताया, प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया इस लेवल पर, ठीक है, फिर प्राइस नीचे आया बिल्कुल एग्जैक्टली जैसे हमने प्रिडिक्ट करा था, ठीक है। तो ये होती है एक्यूरेसी, एक्यूरेसी चाहिए डेफिनेटली। मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, लेकिन हाँ टेक्निकल वर्क करता है तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है। ये डोमिनेंस है, डोमिनेंस का आपको चार्ट दिखाया था, ये भी आपको दिखा दूंगा मैं। बाकी कुल मिला के बात इतनी है कि आप यहाँ पर देखोगे मैंने आपके साथ एक ट्रेड शेयर करी थी, ये आप देख सकते हो, एक करंट की, करंट की ही अपडेट है ये, आ, कल रात की अपडेट है ये, ठीक है। तो भाई लर्निंग पे भी फोकस है अपना, तो भाई अभी नहीं ज्वाइन करा तो ज्वाइन कर लीजिए, ये सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। अच्छा, बात करेंगे हम bitcoin की। bitcoin के चार्ट पे मैं आपको दिखा देता हूँ क्या है एक्यूरेसी, ठीक है। तो bitcoin का चार्ट हम यहाँ पर खोल लेते हैं अपना, ठीक है। ये हमारा bitcoin का चार्ट है आपके सामने, क्या हो सकता है सब कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। देखो उस दिन हम यहाँ पर थे, हमने यहाँ से लॉन्ग की ट्रेड ली, यहाँ से लॉन्ग की ट्रेड करने के बाद यहाँ पर एक रेजिस्टेंट था, मैंने आपको यहाँ पर बोला था कि भाई मुझे लगता है यहाँ पर, यहाँ पर बोला था कि मैंने कि मुझे लगता है कि यहाँ पर bitcoin होल्ड नहीं कर पाएगा, सस्टेनेबल नहीं कर पाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर गया हमारे एग्जैक्ट लेवल पर, फिर bitcoin का प्राइस नीचे आया, यहाँ से लॉन्ग की ट्रेड थी, यहाँ से हमारी फिर शॉर्ट की ट्रेड थी, फिर हमारी यहाँ से लॉन्ग की ट्रेड थी। ये सब हमारे रिकॉर्ड है, ऑन रिकॉर्ड, आप जाके Telegram पर चेकआउट कर सकते हैं। चलिए अब बात करेंगे यहाँ पर bitcoin के बारे में, अब क्या हो रहा है bitcoin में, ठीक है। bitcoin ने एक अच्छा खासा पुल बैक दिखाया, बहुत अच्छी बात है। साथ ही साथ bitcoin ने एक ऐसा पैटर्न बनाया जो कि अभी बहुत बुलिश है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ वो पैटर्न क्या है। देखिए bitcoin में कहीं ना कहीं अभी जो है बुलिशनेस की तरफ हम बढ़ते हुए हैं, डेफिनेटली हम बढ़ भी रहे हैं। हमारे पहले ही हमने बाइंग कर चुके हैं हम, और जो नहीं करा, जिन्होंने बाइंग नहीं करी, तो डेफिनेटली आप थोड़ी थोड़ी पार्ट्स में स्टार्ट कर सकते हो बाइंग मेरी तरफ से। हाँ, इथेरियम की हम बात करेंगे, एक छोटा सा पैराग्राफ में मैं इथेरियम को भी कवर करना चाहूँगा। इथेरियम में कल इतनी बड़ी अपडेट आई है, जो लोग मेरे से पूछते हैं कि भाई हमें कौन सा कॉइन होल्ड करना चाहिए फॉर द लॉन्ग टर्म, मैं आपको कहूँगा कि आप बीटीसी तो अपने पोर्टफोलियो में रखो, लेकिन साथ ही साथ अब इथीरियम को सीरियसली ले लो। सीरियसली हम पहले ही ले चुके थे, ठीक है, हमारी बाइंग काफ़ी पुरानी है, लेकिन जो लोग नए आ रहे हैं जो पूछते हैं कि भाई कौन सा कॉइन हमें होल्ड करना चाहिए, तो इथीरियम एक ऐसा है, आप यकीन मानो मत मानो, मैं इसको अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर तक भी देख सकता हूँ इथीरियम को ईजिली, अकॉर्डिंग टू टेक्निकल, ठीक है, मैं टेक्निकली बता रहा हूँ। तो आप खुद गैप देख लो कि इथीरियम अभी कितने पे, ट्वेंटी सेवन, एग्जैक्ट बताऊँ तो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड फिफ्टी पे चल रहा है, तो अभी बहुत गैप है। तो आप अगर चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो, अपनी रिसर्च पहले कर लेना आप। तो ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर तक भी आराम से इथीरियम टच कर सकता है इस अपडेट के बाद। और लगातार यहाँ पर इथीरियम में बर्निंग चल रही है। बर्निंग यानी कि इथीरियम को एक ऐसे एड्रेस पे भेज देते हैं जहाँ से कभी आना ही नहीं, आना ही नहीं वापस, ठीक है। तो यानी कि सप्लाई रुक रही है इथीरियम की, और सप्लाई रुकती है तो आप सभी को पता है क्या होता है, पता है ना आप सभी को, डिमांड बढ़ती है, और डिमांड बढ़ती है तो आप डेफिनेटली जानते हो कि प्राइस यहाँ से स्काई रॉकेट हो सकता है और होने वाला है इथीरियम में, ठीक है। तो स्पॉट पे बाइंग बनती है इथीरियम की डेफिनेटली, और जहाँ भी मिले पार्ट्स में बाइंग करते रहो, जितना नीचे मिले बाइंग करते रहो for the long term. Ethereum अपनी प्रायोरिटी पहले फर्स्ट में रखो अब, ठीक है। अब bitcoin की बात कर लेते हैं। यहाँ पर हमें एक पैटर्न फॉर्मेशन मिल रही है जो कि आपका डबल बॉटम है, ठीक है। डबल बॉटम पैटर्न फॉर्मेशन आप देख सकते हो। मैं हालांकि पैटर्न्स के बारे में ज़्यादा बात करता नहीं, लेकिन हाँ यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा खासा जो पैटर्न है इसके बारे में मैंने अपडेट दी है आपको, ठीक है। ये मुझे मिला है जिसका टारगेट हमारा लगभग आपका 42,500 तक आ रहा है। तो मैंने आपसे क्या बताया कि प्राइस एक साथ तो जाने का नहीं, लेकिन हाँ पॉसिबिलिटी है कि हम 42,500 तक भी ईजिली जा पाएँ, ठीक है। अभी bitcoin का प्राइस कहाँ ट्रेड कर रहा है, कौन से लेवल पे bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है, देखिए ये जो हमारा, ये एक हमारा है आपका डबल बॉटम, इसकी जो नेकलाइन एरिया है ये इसको याद रखिए आप, नेकलाइन एरिया है आपका 39,800 से लेके 40,000 का लेवल, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, जब तक bitcoin इसके ऊपर होल्ड कर रहा है तो ये पैटर्न वैलिड है, इसके हिसाब से forty one thousand, forty two thousand five hundred bitcoin जाने वाला है इस पैटर्न के हिसाब से। तब तक जब तक ये वाला 39,800 से लेके 40,000 का जो लेवल है होल्ड कर रहा है। अच्छा अभी क्या हो रहा है, देखो मैंने आपके साथ एक अपडेट शेयर करी थी कि भाई मैं ये वाला एरिया ऑब्जर्व कर रहा हूँ अभी bitcoin में, ये एरिया कितना है, ये एरिया है आपका 40,700 से लेके 40,500 का लेवल। मैं ये वाला एरिया आपके लिए ऑब्जर्व कर रहा था, खुद के लिए ऑब्जर्व कर रहा था ट्रेड के लिए। और हुआ क्या, देखिए ये वाला जो एरिया है bitcoin अभी इसको तोड़ रहा है, ठीक है। तोड़ने के बाद मुझे लगता है कि bitcoin यहाँ से तोड़ने के बाद इस लेवल तक ईजिली आ सकता है जो कि आपका 39,800 का लेवल, ठीक है। तो अगर यहाँ पर हो आप अभी देख पा रहे हो तो यहाँ से एक शॉर्ट की ट्रेड बन सकती है आपकी, ठीक है। कहाँ तक, इस लेवल तक, ठीक है। अच्छा ठीक है, अगर इस लेवल को bitcoin का प्राइस होल्ड ना कर पाया, ठीक है, अभी मैं बियरिशनेस आपको दिखा रहा हूँ जो कि अभी सपोर्ट बने हुए हैं, ये आपका thirty eight thousand nine, thirty nine thousand eight hundred का लेवल जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक, इस लेवल को अगर bitcoin होल्ड ना कर पाया तो यहाँ पर एक और पैटर्न फॉर्मेशन देख रही है, दिख रही है यहाँ पर। देखिए ये हमारा जो होता है ये होता है आपका बुलिश पैटर्न, ये वाला, ये डबल बॉटम, और यहाँ पर जो हमें दिख रहा है ये है आपका बियरिश पैटर्न। लेकिन ये फॉलो तभी होगा bitcoin का जब आपका 39,800 का लेवल टूट जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो इस पैटर्न की भी नेकलाइन एक है, ठीक है, क्या कोइंसिडेंस है आप देख सकते हो, इस पैटर्न की भी नेकलाइन एक है और इस पैटर्न की भी नेकलाइन एक है, ठीक है। ऑलरेडी बुलिशनेस तो हमें मार्केट में दिख रही है, लेकिन अगर 39,800 से प्राइस नीचे आता है तो हमारा price according to this pattern exactly 38,500 तक भी जा सकता है, ठीक है। तो वॉच आउट करिए 39,800 का लेवल। अच्छा, कैसे प्ले आउट कर सकते हैं अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो जहाँ पर है bitcoin की, यहाँ से एक शॉर्ट की ट्रेड बन सकती है 39,800 तक। अब यहाँ पर हमें देखने वाली बात होगी कि यहाँ पर अगर कोई बुलिश पैटर्न बनता है, बुलिश कैंडल बनती है, तो यहाँ से एक लॉन्ग ट्रेड की ट्रेड दोबारा से बन सकती है, क्योंकि अभी एक ही बार ये लेवल टेस्ट हुआ है, दूसरी बार टेस्ट होगा तो यहाँ से प्राइस उठ सकता है। ये लेवल है आपका thirty nine thousand, thirty nine thousand eight hundred से लेके 40,000 का लेवल, ठीक है, ओके। अगर यहाँ से bitcoin ऊपर की साइड बढ़ता है, अगर इस लेवल को तोड़ देता है तो 38,500 ये एक अच्छा खासा सपोर्ट है। उसके बाद हमारा किसी भी हालत में अगर ये बियरिशनेस आ जाती है तो 37,500। तो ये दो लेवल मैंने आपको बता दिए हैं। पहला लेवल है आपका 40,000 से लेके 39,800, फिर है आपका 38,500, फिर है आपका 37,500। ओके, अब हमें समझ में आ गई कि भाई, अ, नीचे हमारे पास लेवल्स कौन से हैं। बिल्कुल हमें ये बात तो पल्ले पड़ गई, लेकिन अब ऊपर की किया। अच्छा, bitcoin अगर यहाँ से दोबारा से आता है और यहाँ से उठता है, ठीक है, तो दोबारा से कौन सा लेवल है जहाँ पर जिसके ऊपर bitcoin होल्ड बनाता है, तो फिर आप ये समझ लीजिए कि bitcoin बहुत ही तेज़ी से ऊपर बढ़ने वाला है, वो आपका 41,000। मैं आपको 41,000 का लेवल दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर जब भी प्राइस आता है तो यहाँ पर ज़्यादा होल्ड नहीं कर पाता। आप देखोगे ऑलरेडी हमारे पास एक बार रेजिस्टेंट मिल चुका है, ठीक है, दूसरी बार यहाँ पर आने वाला था लेकिन उससे पहले ही ज़्यादा आपके सेलर्स एक्टिव हो गए, फिर मार्केट को नीचे लिया है, ठीक है। अगर प्राइस यहाँ पर आता है, यहाँ पर आने के बाद दोबारा से उठता है, तो ये लेवल आप वॉच आउट करिए 41,300, 400 का लेवल, इसके ऊपर आ जाते हैं तो फिर हम दोबारा से अपने अल्टीमेट जो हमारा टारगेट है 42,800 के करीब तक, 42,500 के करीब तक हम जा सकते हैं। तो ये है आपका प्लेइंग जोन, आप ऐसे ऐसे प्ले आउट कर सकते हो। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप इसको कैसे मैनेज करते हो, लेकिन हाँ bitcoin की अपडेट ये है तो मैंने आपको बता दी है। इस लेवल को तोड़ने के बाद और हम बात करेंगे bitcoin के बारे में, लेकिन अभी लेवल्स इतने ही हैं जो हमें वॉच आउट करने हैं, इतने में ही अभी हमें प्ले आउट करना है। तो गाइस ये थी आज की वीडियो, बताना आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, वीडियो को आप शेयर कर सकते हो और साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए। तो भाई मैं मिलता हूँ आपको कल, कल की अपडेट में। आज के अपडेट इतनी ही, अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ एक बार थम्सअप कर देना, लाइक कर देना। धन्यवाद।